फ्रेंड्स, आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ बगैर ऑयल की बहुत ही आसान, टेस्टी और हेल्दी ब्रेकफास्ट की रेसिपी, और ये लंच में भी आप ले सकते हैं। तो बनाने के लिए amita के किचन में आपका स्वागत है। Welcome back my cooking blog. तो गर्मी बहुत काफ़ी हो रही है और किचन में ज़्यादा टाइम देने का मन नहीं करता और खाने का भी मन नहीं करता, ज़्यादा ऑयली ऑयली ज़्यादा ड्रिंक वगैरह लेने का मन करता है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँ काफ़ी ईजी और आसान और बगैर ऑयल की रेसिपी, जो कि खाने में भी टेस्टी लगेगी और हेल्दी भी होगी। तो बनाने के लिए चलिए यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे मैं 1 कप के करीब सूजी ले रही हूँ और 3/4 के कप यहाँ पे दही, ताज़ी दही या खट्टी दही कोई भी आप ले सकते हैं, और सूजी भी आप बारीक या मोटा कोई भी ले सकते हैं। अब इसे हम दोनों को मिक्स करके स्वाद के अनुसार हल्का सा इसमें हम नमक डालेंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से, ताकि दही में सूजी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। थोड़ी सी पानी की ज़रूरत है तो उसी कटोरी से उसी कप में दही वाले में पानी डाल के इसे डाल लीजिए। अब इसे अच्छे से मिक्स करके इसे हम आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे, जो कि काफ़ी अच्छे से फूल जाएगी, सूजी फूलेगी तभी ये नाश्ता अच्छे बन जाएगी। तो ये देखिए मिक्स हो चुकी है। इसे ढक के कवर करके इसे रख देते हैं साइड में और अब इसकी तैयारी कर लेते हैं हम नेक्स्ट के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं यहाँ पे हरा धनिया कटिंग कर रही हूँ, जो कि पत्ते अलग कर रही हूँ और डंठल अलग कर रही हूँ, क्योंकि मुझे कुछ पत्तों की ज़रूरत है जिसमें डंठल मोटे वाले ना हो। तो यहाँ पे मैं एक चटनी बनाऊंगी जो कि एकदम नई तरह की चटनी, और एक उसकी स्टफिंग जो कि इडली में स्टफिंग वाली इडली बनाऊंगी, जो कि आपको किसी सांभर की ज़रूरत नहीं है, वैसे भी आप खा सकते हैं और चटनी के साथ तो मज़ा ही आ जाएगा। तो चलिए बनाने के लिए यहाँ पर हरा धनिया अलग कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह से पत्ते पत्ते अलग कर ली और डंठल अलग, अदरक, हरी मिर्च, अदरक चटनी के लिए और 2 हरी मिर्च चटनी के लिए। तो यहाँ पे सारी तैयारी हो गई है। अब हम पहले चटनी बना लेते हैं। तो चटनी बनाने के लिए यहाँ पे जो डंठल के साथ हरे धनिया कटिंग की थी उसे हम जार में डाल लेंगे। ये चटनी काफी इजी है और टेस्टी भी है। और अदरक यहाँ पे थोड़े से ले लीजिए और 2 हरी मिर्च, ये वाले तीखे वाले, अगर ज्यादा तीखा पसंद है तो ज्यादा डाल लीजिए, नहीं तो कम। और यहाँ पर 2 कोकोनट पाउडर ले रही हूँ, 2 चम्मच के करीब, थोड़ी सी स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच जीरा। अगर आपके पास फ्रेश नारियल है तो फ्रेश नारियल आप डाल सकते हैं, और नहीं है तो इसे भी बना सकते हैं। अब देखिए इसे अच्छे से फाइन, इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे पीस लीजिए इस तरह से। देखिए ज़्यादा पानी का यूज ना करें, थोड़ा सा पानी डाल के इसे आप पीसिए, पहले चला लीजिए, उसके बाद थोड़ी पानी डाल के इसे पीसिए। तो इस तरह से ये देखिए ये पिस गई है। अब यहाँ पे मैं इसमें एक ट्रिक लगा के इसमें डालूंगी जिससे आपको चटनी काफ़ी टेस्टी लगेगी खाने में और क्रंची भी लगेगी। तो ये देखिए इस तरह से चटनी को मैं किसी कटोरी में निकाल ली हूँ, तो इस तरह से निकाल ली। अब यहाँ पे मैं डालूंगी भुनी हुई मूंगफली दरदरा, जो हम कूट के रखते हैं, बस वही ये भुनी हुई मूंगफली है दरदरा, जिसमें कि मोटी मोटी चम्च भी है और बारीक भी है। तो ये मैं इसमें मिक्स करूंगी। ये डालने से आप चटनी का टेस्ट काफी आपको अलग सा लगेगा और हेल्दी भी हो जाएगी ये चटनी।
तो इसे मिक्स कर लीजिए। यहाँ 2 से 3 चम्मच के करीब, जितने इसमें आ जाए उतने मिक्स कर लीजिए। इसके जगह पे आप यहाँ पे साथ में भुने हुए चने का भी यूज कर सकते हैं। तो ये चटनी साइड में रख लेते हैं। अब स्टफिंग फीलिंग तैयार करते हैं। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ 100 ग्राम के करीब पनीर। तो पनीर को मोटे वाले ग्रेटर से इस तरह से ग्रेट कर लीजिए। देखिए इस तरह से, जो ज्यादा बारीक ना हो, ज्यादा मोटे ना हो, इस तरह से इसे ग्रेट करना है। ये देखिए तैयार है। अब इसमें मसाले कुछ डाल लेते हैं। तो यहाँ पे अदरक जो बारीक कद्दूकस करके रखी थी 1 चम्मच, वो डाल लेती हूँ। हरा मिर्च अपने स्वाद के अनुसार कम ज्यादा कर सकते हैं। और जो पत्ते पत्ते हरा धनिया मैं चॉप की थी बारीक बारीक, वो डाल लीजिए। स्वाद के अनुसार नमक, और यहाँ पे छोटी चम्मच से 1 चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, और यहाँ पे आधा चम्मच यहाँ पे गरम मसाला, और थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च। अगर आपको तीखा पसंद है तो डाल सकते हैं, नहीं तो फुल्ली स्किप कर लीजिए। अब सारे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे पनीर और मसाले और हरा धनिया सारे अच्छे तरह से मिक्स हो जाए। इसे इस तरह से मिक्स करना है हाथों से, क्योंकि चम्मच से अच्छे से नहीं हो पाएगी, इसलिए हाथों से कर लीजिए इसे अच्छे से मिक्स। तो ये देखिए इस तरह से मिक्स हो चुकी है। अब यहाँ पे इसे रखते हैं साइड में। तो आज हम बनाएंगे इडली। तो इडली मेकर तो निकालनी पड़ेगी। तो यहाँ पे मैं निकाल रही हूँ इडली मेकर। तो ये पल्ला खुलता नहीं है तो इसे पीटनी पड़ती है मुझे। तो इस तरह से हम निकाल लेते हैं सबसे पहले इडली मेकर, जो कि काफी पुरानी वाली है, एल्युमिनियम की जो होती है वो। तो इसे हम रखते हैं चूल्हे पे। तो ये इस तरह से देखिए ये पे इसमें हम निकाल लेते हैं। और इसमें मैं पानी डाल लेती हूँ, 2 से 3 गिलास के करीब, कप के करीब डाल लीजिए, ज़्यादा पानी ना डालें इसमें। और यहाँ पे जब कोई भी एल्युमिनियम का बर्तन का यूज़ करें आप स्टीम के लिए, तो पानी उबलने से वो काली हो जाती है, फिर साफ नहीं होती है। तो इसमें आप थोड़ा सा नींबू डाल देंगे तो ये काली नहीं होगी, जो कि आपको सफाई करने में बहुत ही ईजी होगी। तो इस तरह से नींबू मैं डाल देती हूँ और गैस को ऑन कर लेते हैं और इसे मीडियम फ्लेम में गर्म होने के लिए रख लेते हैं, ताकि यह पहले गर्म होकर रहेगी। अब हम इसकी तैयारी करते हैं इडली की। तो यहाँ पे देखिए ये काफ़ी अच्छे से फूल गई है, आधे घंटे हो चुकी है। ये देखिए, और परफेक्ट इसकी बैटर भी तैयार है, न ज़्यादा पतली है न ज़्यादा गाढ़ी है। तो बस इसी तरह का बैटर आपको तैयार करना है। अब यहाँ पे मैं डालूंगी कलर के लिए इसमें हल्दी। तो हल्दी डाल के बनाएंगे तो आपका नाश्ता देखने में एक यूनिक लगेगा और काफ़ी अच्छा भी लगेगा। तो यहाँ पे कलर के लिए आधा चम्मच हल्दी डाल लीजिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। ये देखिए इस तरह से। तो हल्दी डालने से क्या होगा कि आपको इडली तो हमेशा व्हाइट तो बनती ही है, पर एक बार कलर वाली बना के देखिए, काफ़ी अच्छी लगती है देखने में और खाने में भी। अब यहाँ पे मोड़ ले लेती हूँ इडली वाले मेकर। तो यहाँ पे इसे अच्छे से पोंछ के थोड़ी सी इसमें एक एक ड्रॉप ऑयल डाल लीजिए, कोई भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं। इसे ग्रीस कर लीजिए ताकि चिपके ना, आसानी से इसे निकल जाए। तो इस तरह से हाथों से या ब्रश की सहायता से इसे ग्रीस कर लीजिए। देखिए इस तरह से। तो जितने भी आपको बनाना है उतने प्लेट को आप तैयार कर लीजिए इस तरह से।
इडली मेकर से। अब यहाँ पे 1 चम्मच यहाँ पे इनो का यूज करूंगी मैं, क्योंकि इस पैकेट में 1 चम्मच ही होती है। अगर आपके पास बोतल वाली है तो उसे नाप के 1 चम्मच डाल सकते हैं। अब इसमें थोड़ी सी आधा चम्मच पानी डाल लीजिए ताकि अच्छे से ये एक्टिव हो जाए। ये देखिए इस तरह से। अब सबको अच्छे तरह से हम मिक्स कर लेंगे, ज़्यादा इसे फेंटना नहीं है, जस्ट इसे मिक्स करना है। तो इस तरह से मिक्स कर लीजिए। अब हम तैयार करते हैं इडली के स्टैंड में इडली की। तो इस तरह से मिक्स कर लेंगे। और जब भी आप बनाएं तब भी इनो का यूज करें, पहले से डाल के नहीं रखिए, वरना फॉर्मेट खत्म हो जाएगी तो अच्छे से फूलेगी नहीं। अब यहाँ पे एक एक चम्मच, छोटे चम्मच से और बड़े चम्मच से आधा चम्मच इसमें हम डाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब जो फीलिंग हमने तैयार कर रखी थी पनीर की, वो हम इसमें डालेंगे। तो इस तरह से हाथों से दबा कर डालिए या थोड़े थोड़े करके इस तरह से हम इसमें रखेंगे। तो ये वाली इडली जो बनाएंगे आप तो बच्चे के साथ बड़ों को भी काफी पसंद आएगी, क्योंकि पनीर बच्चों को बहुत ही पसंद आती है। और इसमें कोई भी ऑयल नहीं है, कोई भी ज्यादा मसाले की जरूरत नहीं हुई है। काफी इजी है, आसान है, टेस्टी है। तो इस तरह से ट्राई कीजिएगा जरूर आप पनीर की स्टफिंग डाल के इडली। अब इसके ऊपर से हम जो बैटर ऊपर से इसे इस तरह से कवर कर देंगे ताकि अंदर से ऊपर से बंद हो जाए और हमारी फीलिंग अंदर हो जाए। तो इसी तरह से हम जितने भी तैयार करेंगे इडली इस तरह से तैयार कर लीजिए। ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से थोड़ा सा 1 चम्मच ऊपर से डाल लीजिए और इस तरह से कवर कर दीजिए इसे। बस ज़्यादा नहीं डालिए वरना फैल जाएगी जब हम स्टीम करेंगे इसे। तो सेम इसी तरीके से जितने भी बनाने इडली तैयार कर लीजिए और इसे इस तरह से स्टैंड में सेट कर लेते हैं। मैं ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं बनाई हूँ इसलिए नीचे के सारे स्टैंड खाली है। बस मैं यहाँ पे 8-9 पीस ही बनाई हूँ, ज़्यादा नहीं। तो इस तरह से देखिए सारे खाने मेरे खाली है। अब स्टीम करने के लिए इसे हम रख देते हैं इसमें। तो काफ़ी इजी है इडली बनाना और बगैर ऑयल के काफ़ी टेस्टी भी लगती है। तो ये देखिए इस तरह से। अब इसे इस तरह से कवर करके हम गैस की फ्लेम को मीडियम और लो के बीच में हम रखेंगे और 5 मिनट के अंदर ये बहुत अच्छे पक जाती है। ये देखिए पक चुकी है। आप चाहे तो टूथस्टिक से आप चेक कर सकते हैं या फॉक से भी, पर ये पक चुकी है। तो इस तरह से हम इसे गैस निकलने तक बाहर रखेंगे ढक्कन को। उसके बाद हम इसे निकाल के ठंडा होने के लिए रखेंगे, क्योंकि ठंडा होने के बाद अच्छे से निकलती है ये वाली, टूटती नहीं है मोड़ से। तो इस तरह से इडली को इडली स्टैंड को बाहर रख देंगे और इसे ठंडा होने के लिए थोड़ी सी देर के लिए हम इसे छोड़ देंगे। और जब तक ये ठंडा हो रही है तब तक हम यहाँ पे चटनी में थोड़ी सी तड़का लगा लेते हैं। तड़का डालने से चटनी काफ़ी टेस्टी लगेगी। तो थोड़ा सा यहाँ पे 1 चम्मच छोटी चम्मच से सरसों का तेल ले रही हूँ, थोड़ी सी यहाँ पे सरसों के दाने मस्टर्ड सीड और थोड़ी सी यहाँ पे एक लाल मिर्च और यहाँ पे मैं लूंगी एक कड़ी पत्ता जो कि होती है। अब गैस को ऑफ कर लेंगे क्योंकि काफ़ी गर्म हो चुकी है हमारी। अब इस तरह से पका के हम इसे तड़का लगा लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे हींग का यूज़ कर सकते हैं, पर मैं नहीं की हूँ। तो इस तरह से देखिए चटनी ये काफ़ी टेस्टी लगेगी आपको। इस तरह से चटनी बनाएंगे। अब ये ठंडी हो चुकी है तो इस तरह से निकाल लीजिए किसी भी चम्मच से। ये देखिए काफ़ी इजी है। ठंडे होने के बाद आपको कोई भी मेहनत की जरूरत नहीं है। ये काफ़ी टेस्टी और हेल्दी नाश्ता तैयार है। तो इस तरह से बना के आप जरूर गर्मी में एंजॉय कर सकते हैं और ये कभी भी आप खा सकते हैं। शाम के समय भी, छोटी मोटी भूख में भी आप इसे बना सकते हैं। तो मेरी रेसिपी कैसी लगी? अगर मेरी वीडियो आप YouTube से देख रहे हैं, नए हमारे साथ जुड़े तो हमें सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का घंटा प्रेस जरूर करें ताकि मेरी नई नई वीडियो लाने के लिए मुझे मोटिवेशन मिले और आपको बहुत ही आसानी से हमारी वीडियो मिल सके। और अगर Facebook से देख रहे थे आप हमारी रेसिपी को फॉलो कर लीजिए चैनल को, ताकि नई नई रेसिपी आपको देखने को मिले। और अच्छे भी लगे तो लाइक शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ, रिलेटिव के साथ, और कमेंट करके जरूर हमें बताएं कि मेरी रेसिपी कैसी लग रही है। अच्छी लगी तो भी आप बता सकते हैं और बुरी लगी तो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। लाइक भी कर सकते हैं और डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए बना के काफ़ी इजी है और बगैर ऑयल की है। मैं एक आपको कट करके दिखाती हूँ। तो अंदर जो स्टफिंग है इससे फ्लेवरफुल ये इडली बनके तैयार हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से। तो जब ये खाएंगे तो इसका जो पनीर का फ्लेवर है ये आपको इडली में आ जाएगा और चटनी जो है ये तो एक्स्ट्रा फ्लेवर हो गई। तो इस तरह से आप चटनी के साथ जरूर एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी लगती है ये वाली इडली। इस तरह से बना के एंजॉय जरूर कीजिएगा। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। Thank you watching my video. Bye bye, take care. तो मिलती हूँ मैं नई रेसिपी के साथ। See you.